हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel target CivilServices में। आज है 8 नवंबर और आज के इस लेक्चर में 8 नवंबर से जितने भी Current Affairs के क्वेश्चन बनेंगे सारे क्वेश्चन को इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं। और साथ ही दोस्तों इन Current Affairs के क्वेश्चन से जो भी एक्स्ट्रा फैक्ट बनेगा उन्हें भी हम देखने वाले हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे जो लास्ट क्लास में आपसे क्वेश्चन पूछा गया था कि विश्व स्वास्थ्य संगठन के फिर से महानिदेशक कौन बन गए हैं, तो ये कौन बन गए दोस्तों? टेड्रोस एडहेनॉम। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि विश्व स्वास्थ्य संगठन के जो फिर से महानिदेशक है वो कौन बने हैं? ये टेड्रोस एडहेनॉम बने हैं। इनका जो कार्यकाल है वो अब 5 वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया है, तो ये आपको याद रखना है। यहाँ पे हम बात करें विश्व स्वास्थ्य संगठन मतलब वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की, जिसकी स्थापना 7 अप्रैल 1948 को की गई थी और इसका मुख्यालय जेनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित है। और महानिदेशक कौन है दोस्तों? टेड्रोस एडहेनॉम है। और साथ ही आपको याद रखना है कि डब्ल्यू एच ओ के वर्तमान में सदस्य देश कितने हैं, तो ये 194 है। तो याद रखना आपको डब्ल्यू एच ओ से ये सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। और अब स्टार्ट करते हैं कल के क्वेश्चन का रिवीजन। तो रिवीजन का फर्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय बीज सम्मेलन 2021 का आयोजन कहाँ हुआ है? इसका आयोजन हुआ है दोस्तों रोम इटली में। यहाँ पे राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजनीश कुमार किस देश में भारतीय राजदूत नियुक्त किए गए हैं? तो इनको दोस्तों एस्टोनिया का भारतीय राजदूत नियुक्त किया गया है। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1। अगला क्वेश्चन है, हर साल संयुक्त राष्ट्र विश्व सुनामी दिवस कब मनाया जाता है? तो यह प्रतिवर्ष दोस्तों 5 नवंबर को मनाया जाता है। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड। क्वेश्चन है कि बुकर प्राइज 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित किया दोस्तों डेमन गेलगर्ट को। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड। और अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि किस देश में कोरोना के इलाज के लिए दुनिया की पहली एंटीवायरल गोली मोलनुपिराविर को मंजूरी दे दी है? तो ये मंजूरी दी है दोस्तों ब्रिटेन ने। यहाँ पे राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड। अगला क्वेश्चन था कि भ्रष्टाचार को रोकने के लिए विसल ब्लोअर पोर्टल को किसने लॉन्च किया है? तो इस पोर्टल को लॉन्च किया है दोस्तों इरेडा ने। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड। और अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि केंद्र शासित प्रदेश जम्मू एंड कश्मीर का नया पक्षी किसे घोषित किया है? तो ये घोषित किया है दोस्तों खलीज फिसेंट को। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 2। और रिवीजन का लास्ट क्वेश्चन है कि सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने किस मंत्रालय के साथ मिलकर सिंगल विंडो फिल्मिंग मैकेनिज्म बनाया है? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने रेल मंत्रालय के साथ मिलकर सिंगल विंडो फिल्मिंग मैकेनिज्म को बनाया है। तो दोस्तों हमने लास्ट क्लास में जितने भी क्वेश्चन किए थे उनका रिवीजन कर लिया है और अब हम स्टार्ट करते हैं आज के Current Affairs. और आपसे एक ही रिक्वेस्ट करूंगा कि अभी तक आपने हमारे लेक्चर को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दें, शेयर भी कर दें। अगर आप इस चैनल पर नए हो दोस्तों तो इसे सब्सक्राइब भी जरूर कर लें।
तो आज का फर्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए कि नेल्सन मंडेला नोबेल शांति पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो नेल्सन मंडेला नोबेल शांति पुरस्कार है इसे सम्मानित किया है अजय शर्मा को। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन। और इनको यह पुरस्कार समाज के कल्याण एवं उनके उत्कृष्ट योगदान के लिए इन्हें सम्मानित किया है। और साथ ही दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो अजय शर्मा है यह the moral group of companies के प्रबंधक निदेशक भी है। तो आपको याद रखना है यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन वन। और साथ ही दोस्तों आप देख सकते हो ये है नेल्सन मंडेला। तो मैं आपको बता दूं कि अंतर्राष्ट्रीय नेल्सन मंडेला दिवस कब मनाया जाता है, तो यह 18 जुलाई को मनाया जाता है, ये भी आपको याद रखना है। और अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है दोस्तों कि वन ग्लोबल वियतनाम शिखर सम्मेलन 2021 की मेजबानी किस देश ने की है? तो इसकी मेजबानी की है दोस्तों पेरिस फ्रांस ने। यहाँ पे राइट आंसर है ऑप्शन वन। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि वन ग्लोबल वियतनाम शिखर सम्मेलन का जो आयोजन है वो 4 से 5 नवंबर तक आयोजित किया गया था। और इसका मुख्य उद्देश्य क्या है, तो आने वाले दशकों में वियतनाम और व्यापक विश्व के लिए प्रतिभा, रचनात्मक विचारों और सतत विकास नीतियों को जोड़ना है। और साथ ही दोस्तों यह कार्यक्रम टैलेंट, इनोवेशन, सस्टेनेबिलिटी के विषय के तहत संचालित किया गया था। तो आपको याद रखना है कि वन ग्लोबल वियतनाम शिखर सम्मेलन 2021 की मेजबानी किस देश ने की है, तो पेरिस फ्रांस ने की है। यहाँ पे राइट आंसर हो गया ऑप्शन वन। और आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में किस धार्मिक स्थल पर आदि शंकराचार्य की 12 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया है? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि हमारे देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने हाल ही में केदारनाथ में आदि शंकराचार्य की 12 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन वन। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 5 नवंबर को केदारनाथ धाम में प्रसिद्ध गुरु आदि शंकराचार्य की प्रतिमा का अनावरण किया है। लगभग दोस्तों यह 35 टन वजनी शंकराचार्य की प्रतिमा पर काम 2019 से शुरू हुआ था और उत्तराखंड में साल 2013 में आई बाढ़ और त्रासदी में 8वीं शताब्दी के आदि गुरु की प्रतिमा नष्ट हो गई थी, जिसे पुनर्निर्मित किया गया है। और आदि गुरु शंकराचार्य की जो मूर्ति है दोस्तों यह समाधि स्थल पर 12 फीट ऊंची और 35 टन वजनी है, जो कि कर्नाटक के मैसूर में बनाई गई थी। तो आपको याद रखना है यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन केदारनाथ। और अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो दुनिया का पहला पृथ्वी विज्ञान उपग्रह गुआंगमू को किस देश ने लॉन्च किया है? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो पृथ्वी विज्ञान उपग्रह गुआंगुनु है इसे लॉन्च किया है चाइना ने। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर। तो चीन ने उत्तरी शानसी प्रांत के ताइवान सैटेलाइट लॉन्च सेंटर से दुनिया का पहला पृथ्वी विज्ञान उपग्रह गुआंगन अंतरिक्ष में प्रक्षेपित किया है। और यह लॉन्ग मार्च रॉकेट सीरीज का तीन सौ पंचानवे, याद रखना आपको, यह तीन सौ फ्लाइट मिशन था और इस उपग्रह को दोस्तों लॉन्ग मार्च सिक्स वाहक द्वारा लॉन्च किया गया है। तो आपको याद रखना है यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन फोर चाइना। दोस्तों यहाँ पे हम बात कर रहे हैं चाइना की, तो चाइना जो कि एशिया महाद्वीप में स्थित है और इसकी राजधानी क्या है, तो ये बीजिंग है, आपको याद रखना है। और यहाँ की जो करेंसी है वो रेनमिनबी युआन है। चीन के राष्ट्रपति की बात करें तो यह है दोस्तों शी जिनपिंग। और चीन और भारत के बीच जो इंटरनेशनल बॉर्डर लाइन है इसका नाम क्या है आपको पता होना चाहिए, तो यह मैकमोहन रेखा है। और चीन की जो सबसे लंबी नदी है उसे कौन सी नदी कहते हैं दोस्तों, यांगसी। और यह एशिया की सबसे लंबी नदी भी है, ये भी आपको पता होना चाहिए। और जिसकी लंबाई है दोस्तों वो कितनी है, 6300 किलोमीटर है, ये भी आपको याद रखना है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो गया, ऑप्शन फोर चाइना। और आपके लिए अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता कौन बन गए हैं, तो ये बन गए दोस्तों हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक बार फिर से दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता बन गए हैं। America data intelligence firm the Morning Consult के सर्वे के मुताबिक पीएम मोदी की जो अप्रूव रेटिंग है दोस्तों वह 70 परसेंट है। तो आपको याद रखना है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक बार फिर से दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता बन गए हैं। यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बता दूं कि दुनिया के तेरह राष्ट्रीय प्रमुख की लिस्ट में पीएम मोदी पहले नंबर पर है और अमेरिका राष्ट्रपति छठवें नंबर पर है और बोरिस जॉनसन दसवें नंबर पर है। तो आपको याद रखना है ये सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और मैं आपको बता दूं दोस्तों कि पीएम मोदी ने विश्व के नेताओं को पीछे छोड़ा है और उनमें अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन, जर्मनी की चांसलर एंजेला मर्केल और कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो समेत कई दिग्गज नेता शामिल है। तो यहाँ पे याद रखना है आपको करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन थर्ड नरेंद्र मोदी। और अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों कि हाल ही में किस देश की खिलाड़ी सारा टेलर पुरुषों की फ्रेंचाइजी क्रिकेट टीम की पहली महिला कोच बनी है? तो ये बन गई दोस्तों इंग्लैंड की। मैं आपको बता दूं कि ये जो खिलाड़ी सारा टेलर है यह कहाँ की है, तो इंग्लैंड की है। और आप देख सकते हो दोस्तों ये है सारा टेलर। तो इंग्लैंड महिला क्रिकेट टीम की पूर्व विकेट कीपर बल्लेबाज सारा टेलर 19 नवंबर से शुरू होने वाले Abu Dhabi T ten league में टीम अबू धाबी की सहायक कोच नामित होने के साथ ही दोस्तों पुरुष की पेशेवर फ्रेंचाइजी क्रिकेट में पहली महिला कोच भी बन गई है। तो आपको याद रखना है कि जो सारा टेलर है इनका संबंध किस देश से है, तो इंग्लैंड से है। यहाँ पे राइट आंसर क्या हो गया, ऑप्शन वन। और आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस कब मनाया गया है?
यह दिवस दोस्तों जानलेवा बीमारी से लड़ने के शुरुआती कैंसर का पता लगाने की आवश्यकता के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए प्रत्येक वर्ष 7 नवंबर को देश भर में मनाया जाता है। और साथ ही आपको याद रखना है कि विश्व कैंसर दिवस कब मनाया जाता है, तो यह 4 फरवरी को मनाया जाता है। दो डेट आपको याद रखना है कि राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस कब मनाया जाता है, तो 7 नवंबर को, और विश्व कैंसर दिवस 4 फरवरी को मनाया जाता है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो गया ऑप्शन टू 7 नवंबर। और अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि हाल ही में किस राज्य ने पूर्वी पश्चिमी खासी हिल्स जिले के नाम से नए जिले के निर्माण को मंजूरी दे दी है? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो पूर्वी पश्चिमी खासी हिल्स है यह किस राज्य में स्थित है, तो यह मेघालय राज्य में स्थित है और इसे दोस्तों अब नए जिले के रूप में मंजूरी मिल गई है। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड। तो मेघालय मंत्रिमंडल ने पूर्वी पश्चिमी खासी हिल्स जिले के नाम से नए जिले निर्माण का मंजूरी अब दे दी है। और प्रस्ताव के तहत दोस्तों मैरांग सिविल सब डिवीजन को पूर्ण जिला में अपग्रेड किया जाएगा और 10 नवंबर 2021 को मेघालय के मुख्यमंत्री कॉनराड संगमा द्वारा नए जिले का उद्घाटन भी किया जाएगा। तो आपको याद रखना है इसी के साथ दोस्तों मेघालय में कुल कितने जिलों की संख्या हो जाएगी, तो 12 डिस्ट्रिक्ट हो जाएगी, ये आपको याद रखना है। यहाँ पर राइट आंसर हो गया ऑप्शन थर्ड मेघालय। तो दोस्तों आज के जो Current Affairs के क्वेश्चन बन रहे थे वो हमने डिस्कस कर लिए और अब हम बात कर रहे हैं आज के क्वेश्चन ऑफ the day की। तो भारत के सर्वोच्च सम्मान खेल रत्न पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया है, इसका सही जवाब आपको कमेंट सेक्शन में देना है। तो आज का लेक्चर यहीं पर एंड होता है। अगर आपको हमारा लेक्चर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए। अगर आप इस चैनल पर नए हो दोस्तों तो इसे सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। Thank you so much guys for watching this video. Bye bye, take care.